हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप लोग सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप एआई की हेल्प से कैसे एक वीडियो जनरेट कर सकते हो। ये एक कंप्लीट Tutorial होने वाला है। तो आज के इस Tutorial में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप एआई की हेल्प से स्टोरी जनरेट कर सकते हो और एआई की हेल्प से ही आप वॉइस जनरेट कर सकते हो और कैसे आप अपनी स्टोरी को इमेज में कन्वर्ट कर सकते हो और साथ ही में उस इमेज को कैसे आप एआई की हेल्प से वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हो। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना ताकि ये वीडियो आपको पूरी कंप्लीट समझ में आए। और हाँ, एक और बात, जो काइनमास्टर मैंने पहले दिया था उसमें एक्सपोर्ट की प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैंने एक न्यू काइनमास्टर लिया है जिसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये काइनमास्टर आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां से जाके डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो बिना और टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्रोम में आ जाना है, ठीक है, और यहाँ पे सर्चिंग में आपको लिखना है गूगल बार्ड, गूगल बार्ड, ठीक है। आप यहाँ पे चैट जीपीटी का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे गूगल बार्ड का यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। आपको जो मतलब सही लगे, अच्छा लगे, आप वो यूज़ कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे गूगल बार्ड जो है वो ओपन कर लिया है, ठीक है। यहाँ पे एंटर ए प्रॉम्प्ट here पे यहाँ पे प्रॉम्प्ट डालेंगे। तो हम यहाँ पे लव स्टोरी लेते हैं एक छोटी सी, तो हम यहाँ पे एंटर करेंगे write a love story in Hindi, ठीक है। और इसको हम यहाँ पे कमांड दे देंगे, ठीक है। तो अभी हमारे लिए स्टोरी जनरेट करके दे रहा है। तो इसने जो है यहाँ पे स्टोरी जनरेट करके दे दी है। आप देख सकते हो यहाँ पे इसने पूरी एक स्टोरी जनरेट करके दे दी है।
स्टोरी जनरेट करने के बाद हम इस स्टोरी को कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद हम यहाँ पे गूगल में आ जाएंगे और यहाँ पे हम सर्च करेंगे eleven labs dot A I, sorry eleven labs dot I O. ये वाला ए आई जो है टेक्स्ट को वॉइस में कन्वर्ट करता है। ओपन होने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे दिखाई देगा। तो गूगल बार्ड में हमने जो स्टोरी कॉपी की थी वो हम यहाँ पे पेस्ट करेंगे।
वेल, यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूं, इन्होंने यहाँ पे 333 वर्ड दे रखे हैं
क्योंकि यहाँ पे हमने लॉगिन नहीं कर रखा। लेकिन जैसे ही आप यहाँ अपनी जीमेल से लॉगिन करोगे आपको 10,000 वर्ड मिल जाएंगे, जिससे आप अपनी स्टोरी को वॉइस में आराम से कन्वर्ट कर सकते हो। 10,000 वर्ड यूज करने के बाद आपको यहाँ पे एक छोटी सी प्रॉब्लम दिखाई देगी। Don't worry, उसका सोल्यूशन भी है मेरे पास। प्रॉब्लम ये है कि 10,000 वर्ड यूज करने के बाद आपको यहाँ पे पेड वर्जन लेना पड़ेगा या फिर आपको यहाँ से लॉग आउट करके किसी दूसरी जीमेल से यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा, जिसके बाद आपके पास यहाँ पे 10,000 वर्ड फिर से आ जाएंगे। 10,000 वर्ड खत्म होने के बाद आपको यहाँ पे एक न्यू जीमेल से लॉगिन करना पड़ेगा। इसके लिए भी मैं आपको एक एआई टूल बता देता हूँ जहाँ से आप अनलिमिटेड जीमेल्स ले सकते हो। आपको इसके लिए अलग से जीमेल बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे गूगल में आना है और यहाँ पे सर्च करना है S mail pro, S mail pro dot com और एंटर कर देना है।
एस मेल प्रो ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे ओपन पे क्लिक करना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे एक सर्चिंग बार ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पे इसको स्क्रॉल करेंगे तो नीचे आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे random at the rate Gmail dot com पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक न्यू टैब दिखेगी। यहाँ पे आपको सिंपली क्रिएट पे क्लिक कर देना है। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक न्यू जीमेल मिल जाएगी। इस जीमेल को यहाँ से कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद हम इलेवन लैब्स में जाएंगे और यहाँ पे ईमेल में पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जीमेल में स्पेस दिखेगा एट द रेट के आगे, ठीक है, इसको मैं यहाँ पे हटा दूंगा। इसके बाद हम यहाँ पे जो जीमेल है इसको यहाँ पे कॉपी करेंगे। पहले मैं इसको सिलेक्ट करूँगा, फिर कॉपी और यहाँ पे पासवर्ड में इसको पेस्ट कर दूंगा। पासवर्ड में पेस्ट करने के बाद मैं यहाँ पे दो वर्ड कट कर दूंगा और यहाँ पे लिखूंगा वन और सिक्स। ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि जो जीमेल है और पासवर्ड है वो अलग-अलग रहे। इसके बाद हम यहाँ पे I am human पे क्लिक करेंगे और साइन अप पे क्लिक कर देंगे। साइन अप पे क्लिक करने के बाद ये आपके पास एक वेरिफिकेशन कोड भेजेगा, तो आपको सिंपली वापस से एस मेल प्रो में जाना है। मैं यहाँ से एस मेल प्रो में वापस आ जाऊँगा और नीचे यहाँ पे इनबॉक्स में आ जाऊँगा और इनबॉक्स में यहाँ पे मैं रिफ़्रेश कर दूँगा इसको, जिसके बाद हमारा वेरिफिकेशन कोड जो है वो यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आ गया और इसको मैं टैप करूँगा। टैप करने के बाद मैं यहाँ पे इसको स्क्रॉल करके नीचे जाऊँगा और यहाँ पे वेरीफाई ईमेल पे क्लिक कर दूँगा। तो आप देख पा रहे होगे यहाँ पे ईमेल जो है वो वेरीफाई हो चुका है। वेरीफाई होने के बाद ये आपसे ईमेल और पासवर्ड मांगेगा, तो यहाँ पे हम ईमेल डाल देंगे और नीचे पासवर्ड में जो हमने पासवर्ड बनाया था वो यहाँ पे डाल देंगे। दो वर्ड काट के मैंने यहाँ पे वन और सिक्स ऐड किया था। यहाँ पे भी मैं वन और सिक्स ऐड करके यहाँ पे इसको लॉगिन कर दूँगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लॉगिन इसको कर रहा हूँ।
जैसे ही हमारा इलेवन लैब्स यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा तो आप यहाँ पे देख पाओगे नीचे हमारे पास यहाँ पे दस हज़ार वर्ड जो है वो आ चुके हैं हमारे पास।
तो इस टाइप से आप यहाँ से अनलिमिटेड ईमेल जो है जनरेट कर सकते हो। इसके बाद हम यहाँ पे हमारी जो स्टोरी हमने जो जनरेट की थी वो यहाँ पे पेस्ट करेंगे और उस स्टोरी को वॉइस में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैं हमारी जो स्टोरी थी उसको पेस्ट कर दूंगा। तो आप देख सकते हो हमने हमारी स्टोरी को यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। अब हम यहाँ पे जो करेक्टर है उसको चूज़ कर लेंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे बहुत सारे करेक्टर मिल जाएंगे अलग-अलग वॉइस के। आपको जो अच्छा लगे आप वो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए।
Never mistake motion for action.
मैं यहाँ पे एमिली की वॉइस जो है वो यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा। करेक्टर सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे सिंपली जनरेट पे क्लिक कर दूंगा। जनरेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी और जल्द ही आपकी वॉइस जो है बन के तैयार हो जाएगी।
एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में रहते थे दो युवा, अमन और प्रीति। अमन एक दयालु और ईमानदार लड़का था जो एक स्थानीय पुस्तकालय में काम करता था।
तो जब यहाँ पे आपकी वॉइस रेडी हो जाएगी तो आपके पास एक डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है और आपकी वॉइस को यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। आप यहाँ पे देख पा रहे होगे हमारी फाइल जो है वो डाउनलोड हो चुकी है। तो हमारी जो वॉइस है वो रेडी है। तो अब हमें हमारी स्टोरी के अकॉर्डिंग इमेज बनानी है। तो अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे क्रोम में जाना है। क्रोम में जाने के बाद हमें यहाँ पे टाइप करना है लियोनार्डो डॉट ए आई और यहाँ पर इसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। आपको यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे सर्चिंग स्टार्ट हो जाएगी और उसके बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। और यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे जाओगे तो आपको पहले से ही बने बनाए कुछ यहाँ पे फ़ोटोज़ मिल जाएंगी। तो फ़ोटो जनरेट करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर कुछ ऑप्शन आ जाएंगे, फिर आपको यहाँ पे ए आई इमेज जनरेशन पे क्लिक करना पड़ेगा। इसके बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इमेज जनरेट करने के लिए आपको यहाँ पे प्रॉम्प्ट डालना पड़ेगा और प्रॉम्प्ट डालने के लिए हमें हमारी स्टोरी को इंग्लिश में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे गूगल बार्ड में आ जाऊँगा और यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे जाऊँगा और स्क्रॉल करके नीचे जाने के बाद मैं यहाँ से इसको कॉपी कर लूँगा। तो हमारी स्टोरी यहाँ से कॉपी हो चुकी है। अब मैं जाऊँगा गूगल ट्रांसलेट में। तो मैं यहाँ पे गूगल ट्रांसलेट ऐप का यूज़ करूँगा और यहाँ पे हमारी स्टोरी को पेस्ट हमें हमारी स्टोरी को हिंदी से इंग्लिश में कन्वर्ट करना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, जिससे आप यहाँ पे देख सकते हो हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसफ़र हो गया है। अब हम यहाँ से एक एक लाइन उठाते जाएंगे और वहाँ पे लियोनार्डो एआई में पेस्ट करते जाएंगे और वहाँ से इमेज जनरेट करेंगे। तो हमें यहाँ से एक इंग्लिश वाली लाइन उठानी है, ठीक है। मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ पहली लाइन को, ठीक है। तो मैं यहाँ से आ, ये वाली लाइन जो है अमन एंड प्रीति, ठीक है, और मैं इसको यहाँ पे ऑन स्मॉल टाउन तक करता हूँ, ठीक है। यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं वापस से लियोनार्डो में जाऊँगा और यहाँ पे इसको प्रॉम्प्ट को डाल दूँगा। तो मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर दूँगा। इमेज जनरेट करने से पहले मैं आपको कुछ सेटिंग बताता हूँ। तो मैं यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करूँगा। तो सेटिंग में आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन मिलेंगे। जब इस साइट पे लॉगिन करोगे आप तो यहाँ पे डेढ़ सौ कॉइन मिलेंगे। इसके बाद नंबर ऑफ इमेज में यहाँ पे आपको इमेज का ऑप्शन मिलेगा कि आपको एक बार में कितनी इमेज जनरेट करनी है। आप एक बार में जितनी कम इमेज जनरेट करोगे आपको उतने ही कम कॉइन देने पड़ेंगे और जितनी ज़्यादा करोगे उतने ज़्यादा आपको कॉइन देने पड़ेंगे। लेकिन free वर्जन में आप मैक्सिमम चार इमेज ही ले सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे एडवांस कंट्रोल्स मिल जाते हैं, जिसको यूज़ करके आप अपनी इमेज की रेशियो को छोटा या बड़ा कर सकते हो और उसकी क्वालिटी को इन्हेंस भी कर सकते हो। तो वापस से हम यहाँ पे बैक जाएंगे और यहाँ पे जो हमने प्रॉम्प्ट डाला था उसकी इमेज को जनरेट करेंगे। आप देख सकते हो जनरेट पे क्लिक करने के बाद ये इमेजेस जो है जनरेट करने लग गया है। यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, उसके बाद में आपकी इमेज जो है जनरेट होकर तैयार हो जाएंगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इसने इमेज जो है जनरेट कर दी है और बहुत ही खूबसूरत इमेजेस इसने यहाँ पे जनरेट की है। तो यहाँ पे इसने अमन और प्रीति का करेक्टर जो है यहाँ पे इसने बनाया है।
तो यहाँ से आप कोई भी एक पिक जो है यहाँ पे डाउनलोड कर लो जो आपको अच्छी लगे। आप सारी चाहें तो सारी भी डाउनलोड कर सकते हो। तो हमें तो स्टोरी के लिए एक ही फ़ोटो चाहिए, तो यहाँ से हम एक फ़ोटो को यहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे। तो ये वाली फ़ोटो को मैं यहाँ से डाउनलोड कर लूँगा, ठीक है। और ऐसे ही सेम मैं पहले यहाँ पे ट्रांसलेट में जाके और यहाँ पे पहले कॉपी करूँगा एक एक लाइन को, ठीक है, और वहाँ पे जाके लियोनार्डो में इसको पेस्ट करूँगा। तो इसी तरीके से मैं अपनी स्टोरी के अकॉर्डिंग यहाँ से प्रॉम्प्ट उठाऊंगा और लियोनार्डो में पेस्ट करूँगा और इमेज जनरेट करूँगा और अपनी स्टोरी से रिलेटेड सारी के सारी फ़ोटोज़ को यहाँ से जनरेट कर लूँगा। तो ऐसे ही मैं यहाँ पे सेकंड लाइन लूँगा, ठीक है। यहाँ से मैं इतना इसको कॉपी कर लूँगा और कॉपी करने के बाद यहाँ से मैं लियोनार्डो में जाऊँगा वापस और यहाँ पे प्रॉम्प्ट में इसको काट के और यहाँ पे इसको पेस्ट कर दूँगा, ठीक है, सेकंड लाइन को, और यहाँ से जनरेट कर दूंगा। तो अगेन हमारी यहाँ पे फ़ोटो जो है जनरेट होना स्टार्ट हो चुकी हैं, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा वक्त लगेगा और उसके बाद यहाँ पे आपकी फ़ोटो जो है वो रेडी हो जाएंगी। तो यहाँ पे हमारी जो फ़ोटो है जनरेट हो चुकी हैं। तो कुछ इस टाइप से इसने जो है फ़ोटोज़ को जनरेट किया है। यहाँ पे एक फ़ोटो ख़राब भी आई है, ठीक है। तो बाकी तीन फ़ोटो जो हैं वो यहाँ पे सही आई हैं। तो इन्हीं में से एक फ़ोटो आप सुंदर सी जो फ़ोटो आपको लगे वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेना। मैं ये वाली फ़ोटो जो है डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है। फ़ोटो जनरेट करने के बाद आपको यहाँ पे गूगल में आ जाना है और यहाँ पे सर्च करना है runway dot M L dot com. इस वेबसाइट की हेल्प से हम हमारी इमेज को वीडियो में कन्वर्ट करेंगे। रनवे वेबसाइट ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे डेस्कटॉप मोड ऑन है तो मैं इस डेस्कटॉप मोड को बंद कर देता हूँ यहाँ पे। तो डेस्कटॉप मोड बंद होने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। इस वेबसाइट में आपको इमेज से वीडियो जनरेट के अलावा भी यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, वो मैं आपको डिटेल में किसी और दिन बताऊँगा। फिलहाल हम यहाँ पे स्टार्ट विद इमेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम हमारी इमेज को अपलोड कर देंगे। तो यहाँ से मैं ये वाली इमेज जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं डन पे क्लिक कर दूँगा। डन पे क्लिक करने के बाद हमारी जो इमेज है यहाँ पे अपलोड होने लगी है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा बट जो हमारी इमेज है वो यहाँ पे जल्दी ही अपलोड हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी इमेज जो है वो अपलोड हो चुकी है। इसके बाद हम यहाँ पे थोड़ी सी सेटिंग करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा जनरेशन मोशन पर और यहाँ पे मैं मोशन को थोड़ा कम कर दूंगा, चार पे कर दूंगा, ठीक है। इसके बाद मैं जाऊँगा कैमरा मोशन वाले ऑप्शन में और यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे जाऊँगा और यहाँ पे जूमिंग में माइनस कर दूंगा और यहाँ पे सेव कर दूंगा। इसके बाद हम यहाँ पे जनरेट पे क्लिक कर देंगे और इसके बाद हमारी वीडियो जो है वो जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा और आपकी जो इमेज है वो वीडियो में कन्वर्ट होके आ जाएगी। तो यहाँ पे जो वीडियो है वो रेडी है। अब मैं आपको यहाँ पे प्ले करके दिखा देता हूँ। तो मैंने दो वीडियो यहाँ पे जनरेट की हैं। पहले वाली ये है, ठीक है, कुछ इस तरीके से एक्सप्रेशन दे रहा है यहाँ पे। तो पहले हम इस वीडियो को डाउनलोड कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, और दूसरी वाली को भी यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे हमारी दोनों फाइल जो है रेडी हैं। अब मैं आपको यहाँ पे प्ले करके दिखा देता हूँ।
तो ये वाली वीडियो जो है पहले वाली है, ठीक है, कुछ इस तरीके से यहाँ पे मूवमेंट हो रही है, और ये दूसरी वाली है जिसमें एक्सप्रेशन दे रहा है, ठीक है। तो हमने जो सेटिंग की थी मोशन वाली, एक वीडियो सेटिंग वाली है और एक विदाउट सेटिंग वाली। तो इसी तरीके से आपको एक एक करके सारी की सारी फ़ोटो जो है वीडियो में कन्वर्ट कर लेनी है और कन्वर्ट करने के बाद आपको आ जाना है काइन मास्टर में। तो मैं यहाँ पे काइन मास्टर में आ जाऊँगा, ठीक है। काइन मास्टर में आने के बाद यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे क्रिएट न्यू पे जाऊँगा और यहाँ पे मैं जो रेशो है वो सिलेक्ट कर लूँगा। तो मैं ये वाला रेशो ले लेता हूँ, आपको सिखाने के लिए मैं ले रहा हूँ, ठीक है। आपको जो भी रेशो लेना है, यहाँ पे यूट्यूब के लिए लेना है या फिर जो इंस्टाग्राम है उसके लिए लेना है, तो आप किसी चीज़ के भी लिए ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम जाएंगे और यहाँ पे कलर सेलेक्ट कर लेंगे ब्लैक और यहाँ पे कट कर देंगे, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ पे जो इसकी लेंथ है वो बढ़ा लूँगा, ठीक है। ये हमारा बेसिकली एक बैकग्राउंड है, ठीक है, जहाँ पे हम जो वीडियो है हमारी फ़ोटोज़ वगैरह यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसको बाकी के हिस्से को ट्रिम कर देता हूँ कुछ इस टाइप से। हमारी दो मिनट की है शायद वो ऑडियो। तो यहाँ पे मैं ऑडियो में जाऊँगा, ऑडियो में जाने के बाद यहाँ पे सॉन्ग्स में, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जो ऑडियो बनाई थी उसको यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे। तो हमारी ये थी इलेवन लैब्स वाली, ठीक है। तो ये वाली,
एक बार की बात है, एक छोटे से शहर।
तो यहाँ पे हमने जो ऑडियो है वो ले ली है, ठीक है। यही वाली है जो हमारी ऑडियो थी, ठीक है। तो ये दो मिनट की लगभग है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे इसको एक बार प्ले करके देखते हैं।
एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में रहते थे दो युवा, अमन और प्रीति।
तो ठीक है, हम यहाँ पे अब हमारी जो फ़ोटोज़ थी जो हमने एआई से जनरेट की हैं, जो जनरेट करके हमने वीडियो में कन्वर्ट की है, हम यहाँ पे उसको पेस्ट करेंगे, ठीक है। तो पहले मैं मीडिया में जाऊँगा यहाँ पे, ठीक है। मैंने जो डाउनलोड की थी यहाँ पे डाउनलोड में, और इसके बाद हमें जो वीडियो है ये वाली, तो सबसे पहले हमें अमन और प्रिया, ठीक है, ये दोनों दिखाने हैं। तो ये वाली I think, ठीक है, मैं यहाँ पे ये वाली लेता हूँ और इसको यहाँ पे बड़ा कर देता हूँ कुछ इस टाइप से, ओके, ताकि जो पीछे का जो इतना बड़ा कर देता हूँ मैं, ताकि जो हमारा ये नीचे आप देख पा रहे होगे एक वाटर मार्क है, ये यहाँ पे गायब हो गया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इसको प्ले करके देखता हूँ।
एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में रहते थे दो युवा।
वेल, यहाँ पे थोड़ा सा तेज़ी से जा रहा है, इसको मैं यहाँ पे स्पीड कम कर दूँगा, ठीक है। मैं यहाँ पे इसकी स्पीड इतनी रखूँगा, ठीक है। अब हम इसको यहाँ पे प्ले करके देखते हैं।
एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में रहते थे दो युवा, अमन और प्रीति। अमन एक दयालु और ईमानदार लड़का था जो एक स्थानीय पुस्तकालय में काम।
तो मैं इसको थोड़ा सा और स्लो करूँगा, ठीक है, यहाँ तक। और इसके बाद हमारा डायलॉग जो है यहाँ पे ख़त्म होता है एक, तो मैं इसको यहाँ पे कट कर दूँगा और मैं यहाँ पे एक दूसरी इमेज जो है यहाँ पे ऐड करूँगा। ओके, फिर से मैं यहाँ पे डाउनलोड में जाऊँगा और डाउनलोड में जाने के बाद हमें अमन के बारे में बताना है, तो ये वाला है अमन। ओके, तो मैं ये वाला लेता हूँ, पहले इसको कट कर देता हूँ और इसको भी कुछ इसी टाइप से यहाँ पे बड़ा कर लेता हूँ मैं, इस टाइप से। और इसकी स्पीड भी जो है वो यहाँ पे मैं कम कर देता हूँ कुछ इतनी, ठीक है। अब हम इसको प्ले करके देखते हैं।
एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में रहते थे दो युवा, अमन और प्रीति। अमन एक दयालु और ईमानदार लड़का था जो एक स्थानीय पुस्तकालय में काम करता था।
तो वेल यहाँ पे ना थोड़ा सा मतलब सेट नहीं हो रहा है, तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे
अमन और प्रीति,
तो यहाँ पे डायलॉग ख़त्म होता है, तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं कुछ यहाँ पे, ठीक है। और इसको मैं यहाँ पे कट कर देता हूँ और ये वाली फोटो जो वीडियो है यहाँ पे मैं आगे ले आता हूँ, ठीक है। और अब हम यहाँ पे इसको प्ले करके देखेंगे इतना।
प्रीति। अमन एक दयालु और ईमानदार लड़का था जो एक स्थानीय पुस्तकालय में काम करता था। प्रीति एक सुंदर
ठीक है, तो हमारा जो डायलॉग है यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, ठीक है। इसके बाद मैं इसको यहाँ पे कट कर दूँगा। अब आती है प्रीति की बारी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे उसकी वीडियो भी है यहाँ पे ऐड कर लूँगा और यहाँ पे डाउनलोड में जाऊँगा और ये वाली है प्रीति, ठीक है। और इसको मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद हमें यहाँ पे इसको स्पीड को स्लो करना है यहाँ पे कुछ इस टाइप से, ठीक है। तो ये थोड़ी ज़्यादा हो गई, इतनी कर देते हैं, ठीक है। और इसको यहाँ पे सेट कर देंगे यहाँ पे कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब हम इसको प्ले करके देखते हैं।
स्थानीय पुस्तकालय में काम करता था। प्रीति एक सुंदर और बुद्धिमान लड़की थी जो एक स्थानीय स्कूल में पढ़ाती थी। उनकी मुलाकात एक किताब।
ठीक है, तो इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा डायलॉग है वो यहाँ पे है और यहाँ पे ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो हमें अगली फ़ोटो जो है वो यहाँ पे दिखानी है। तो यहाँ पे हम लेयर में जाएंगे और यहाँ पे मीडिया में, ठीक है, और यहाँ पे डाउनलोड में, और फिर यहाँ पे हमने जो वीडियो थी वो यहाँ पे ले लेंगे, ठीक है, और यहाँ पे कट कर देंगे। अब इसको यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा देंगे, ठीक है। और यहाँ पे इसको सेट कर देंगे जहाँ पे ये डायलॉग हमारा ख़त्म हो रहा है, ठीक है। और अब हम इसको यहाँ पे प्ले करके देखेंगे।
स्कूल में पढ़ाती थी। उनकी मुलाकात एक किताब के माध्यम से हुई। अमन ने प्रीति के लिए एक किताब आरक्षित की थी और जब वह इसे लेने आई तो उनकी आंखें मिल गईं।
वेल, इसको थोड़ा सा हम यहाँ पे स्पीड यहाँ पे 0.5 पे कर देंगे, ठीक है। अब हम इसको यहाँ पे प्ले करके देखेंगे।
उनकी मुलाकात एक किताब के माध्यम से हुई। अमन ने प्रीति के लिए एक किताब आरक्षित की थी और जब वह इसे लेने आई तो उनकी आंखें मिल गईं। वे बातचीत में पड़ गए और जल्द ही उन्हें पता चला कि उनके बहुत सारे समान रुचियां हैं।
तो वेल, इसी टाइप से आपको मतलब यहाँ पे जो फ़ोटो है क्रिएट करती जानी है और जो वीडियो है, ठीक है, और इसी टाइप से आपको यहाँ पे वीडियो जनरेट करनी है, ठीक है। फुल वीडियो जब आपकी कंप्लीट हो जाएगी तो आपको यहाँ पे बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा देखने को, ठीक है। और शर्त ये है कि आप जो है फ़ोटो और वीडियो जो है उसको मतलब अच्छे से यहाँ पे आपको बनानी है, ठीक है, वरना आपको यहाँ पे प्रॉब्लम आएगी और आपकी वीडियो जो है एआई वीडियो जो है वो अच्छी नहीं बनेगी, ठीक है। वेल, इतना होने के बाद यहाँ पे, ठीक है, तो पूरी वीडियो नहीं बना रहा मैं, यहीं तक बना रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे जो वीडियो है मैं यहाँ पे सेव कर दूँगा, सेव एज वीडियो, ठीक है। ये वाला जो काइन मास्टर है ये न्यू काइन मास्टर है, ठीक है। इसमें पहले जैसे जो है काइन मास्टर में जो एक्सपोर्ट की प्रॉब्लम आ रही थी, इसमें आपको ये प्रॉब्लम नहीं मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको फुल कंप्लीट एक्सपोर्ट करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो आपको यहाँ पे बस थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी जो वीडियो है वो यहाँ पे पूरी एक्सपोर्ट हो चुकी है, ठीक है। और यहाँ पे प्ले भी करके दिखा देता हूँ मैं, और यहाँ पे हमारी वीडियो जो है ये वाली, ठीक है।
बात है, एक छोटे से शहर में रहते थे दो युवा, अमन और प्रीति। अमन एक दयालु और ईमानदार लड़का था जो एक स्थानीय पुस्तकालय में काम करता था। प्रीति एक सुंदर और बुद्धिमान लड़की थी जो एक स्थानीय स्कूल में पढ़ाती थी। उनकी मुलाकात एक किताब के माध्यम से हुई। अमन ने प्रीति के लिए एक किताब आरक्षित की थी और जब वह इसे लेने आई तो उनकी आंखें मिल गईं।
तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी जो वीडियो है वो बन के मतलब रेडी हो चुकी है, ठीक है, एक्सपोर्ट होती है। एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, यहाँ पे आप देखोगे तो ये लास्ट में थोड़ा सा मतलब जो रहा है
अमन ने प्रीति के लिए एक किताब।
तो यहाँ पे जो फेस है वो यहाँ पे थोड़ा बहुत चेंज हो रहा है, देख सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है। ये थोड़ा अजीब सा लग रहा है। तो आप जब वीडियो जनरेट करें, ठीक है, तो उसको मतलब ध्यान से करना। और एक तो क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए उसकी वीडियो की, सॉरी फ़ोटो की, ठीक है, जिसके हिसाब से वो मतलब वीडियो जनरेट करेगा। और जो मैंने सेटिंग बताई थी आपको वो सेटिंग कर लीजिएगा। इसके बाद जो आपकी ये प्रॉब्लम है ये नहीं आएगी, ठीक है। तो आई होप कि आपको पता चल गया होगा कि ai se video kese जनरेट की जाती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.